हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिर हाजिर हैं moleconcept का एक क्वेश्चन लेके। अब moleconcept क्यों दोबारा से, क्योंकि एक क्वेश्चन जो मुझे मिला है that is very different from the previous one जो हमने किए हैं अभी तक, तो इसके लिए मुझे लगा कि ये क्वेश्चन भी हमें करना चाहिए। Okay, so let us see, ये 2015 का क्वेश्चन है, तो हम देखते हैं कि क्या है इस क्वेश्चन में। 3 gram of activated charcoal was added to 50 ml of acetic acid solution uh, having the normality of 0.06 in the flask. After an hour, it was filtered and the strength of the filtrate was found to be 0.042 N, that is normality. You have to find out the amount of acetic acid absorbed per gram of the charcoal. अब देखिए कि जो activated charcoal होता है ना, जैसे आपने आजकल उसमें भी देखा होगा, फेस वॉश में आ रहा है activated charcoal, है ना। तो activated charcoal जो होता है वो क्या करता है, एब्जॉर्ब करने का काम करता है। इसलिए ये फेस वॉश वगैरह में डाला जाता है कि ये जो भी इम्प्योरिटीज़ आपकी स्किन पे उसको एब्जॉर्ब कर लें, है ना। तो यहाँ पे भी आकर आप देखेंगे activated charcoal का मतलब है कि उसको बहुत ज़्यादा उसका सरफेस एरिया बहुत कम कर दिया गया, उसको बहुत ज़्यादा छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। अब वो एक्टिव हो गया एब्जॉर्बेशन के लिए, ठीक है। तो वो होता है activated charcoal, और उसको सॉल्यूशन में भी डाला जाता है, तो that is a different process. But activated charcoal का मतलब है कि ये अब एब्जॉर्ब कर सकता है, है ना। तो इसके ऊपर हमने क्या डाला, 50 ml of acetic acid solution डाला, 0.06 नॉर्मल सॉल्यूशन था। तो मान लीजिए activated charcoal है छोटा छोटा छोटा, ठीक है। अब आपने इसके अंदर aceticacid का सॉल्यूशन डाल दिया, क्योंकि ये एब्जॉर्ब कर लेता है, तो ये क्या करेगा, aceticacid को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा, है ना। तो जो तुम्हारा सॉल्यूशन था ऑलरेडी जिसके अंदर aceticacid था, अब उसके अंदर जो aceticacid के मॉलिक्यूल्स होंगे या aceticacid की जो मात्रा होगी, aceticacid का जो अमाउंट होगा वो कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। अब वही वो बोल रहा है कि ये जो रिड्यूस हुआ है वो इतना रिड्यूस हुआ है, मतलब पहले 0.06 नॉर्मल सॉल्यूशन था, अब 0.042 नॉर्मल सॉल्यूशन है, ओके। और आपको क्या निकालना है, आपको वो अमाउंट ऑफ aceticacid निकालना है जो कि एब्जॉर्ब हो गया है, लेकिन पर ग्राम ऑफ द चारकोल। 3 ग्राम चारकोल दे रखा है तो हर एक ग्राम ने कितना aceticacid अब्जॉर्ब किया वो हमको निकालना है, ओके। तो पहले जो सॉल्यूशन था वो था 0.06 नॉर्मल, अब जो सॉल्यूशन है वो क्या है, 0.042 नॉर्मल, ठीक है। अब अगर आपको पता है कि ये नॉर्मेलिटी है ना, और aceticacid क्या होता है, CH3COH, तो इसकी बेसिसिटी 1 है, है ना। तो हम अगर नॉर्मेलिटी की बात करें तो हम मोलैरिटी निकाल सकते हैं इससे, है ना। तो नॉर्मेलिटी जो होती है वो क्या होती है, क्या होती है, मोलैरिटी इंटू एन या बेसिसिटी, राइट। अब बेसिसिटी वन है हमारे पास aceticacid की, तो नॉर्मेलिटी भी क्या हो जाएगी, मोलैरिटी के इक्वल आ जाएगी, है ना। तो आप देखिए, हमको पता है कि हमारा जो एन वन था यानी कि इनिशियल जो था वो था zero point zero six normal, N two जो है वो है zero point zero four two normal. अब यही एम वन भी है, यही एम टू भी है, है ना, क्योंकि मोलारिटी और नॉर्मेलिटी जो है वो सेम है। तो मोलारिटी क्या होती है, number of moles of solute divided by volume of solution. अगर आप ध्यान देंगे तो आपको पता है कि वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन जो है वो क्या है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन जो है दोनों में फिफ्टी एम एल ही है, क्योंकि सिर्फ aceticacid अब्जॉर्ब हुआ है, वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ है। ओके, तो क्या चेंज हुआ है, नंबर ऑफ मोल्स चेंज हुआ है इन प्रिंसिपल, है ना, किसके, aceticacid के। तो कैसे निकालते हैं number of moles, molarity into volume of solution, right. तो मोलैरिटी कितनी है हमारे पास, इनिशियल मोलैरिटी थी zero point zero six normal, volume था फिफ्टी एम एल, और हम, हम किसमें लेते हैं हमेशा ये लीटर्स में, तो fifty divided by thousand, right. तो ये नंबर ऑफ मोल्स थे इनिशियली, तो I can write it as number of moles first. Number of moles second क्या होंगे, यानी कि कितने, अ, बच गए हैं, zero point zero four two into fifty divided by thousand. तो कितने अब्जॉर्ब हो गए इसमें से आप इसको माइनस कर सकते हैं, zero point zero six two fifty divided by thousand minus zero point zero four two fifty divided by thousand. अब आप कहेंगे कि आप पहले कैलकुलेट क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि ईजी हो जाएगा अभी। तो zero point zero six minus zero point zero four two fifty by thousand, तो हम क्या कर सकते हैं, करेक्ट, हम कॉमन आउट कर सकते हैं। तो कितना बच गया, कितना बच गया, अगर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो it is zero point zero nine divided by hundred. But इसको मैं zero point nine divided by thousand भी लिख सकती हूँ। क्यों लिखूँगी, क्योंकि ये बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन मिली मोल्स, या भी मोल्स में आया है कि इतना मोल जो aceticacid है वो क्या हो चुका है, एब्जॉर्ब हो चुका है। हमको क्या निकालना है, ग्राम में निकालना है। तो एक, अ, aceticacid का, एक मोल aceticacid का कितना मास होता है, twelve plus three plus sixty, uh, sorry, plus twelve plus sixteen plus sixteen plus one. So when you add it up you will get sixty grams. तो एक मोल aceticacid का कितना होता है, सिक्सटी ग्राम होता है ना। तो इतने मोल्स का कितना होगा, zero point nine into sixty milligram, because milli moles हैं, राइट। और अगर आपको चाहिए तो आप ऐसे लिख सकते हैं zero point nine into ten raise to power minus three moles, है ना। तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, into ten raise to power minus three gram, है ना। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे कितना आ जाएगा, 54, इन दोनों का multiplication to ten raise to power minus three gram, और इसको हम लिख सकते हैं 54 मिलीग्राम, क्योंकि 1 मिलीग्राम का क्या मतलब होता है, 1 milligram is equals to ten raise to power minus three gram, right. अब ये कितना, ये इतना अमाउंट aceticacid जो है वो अब्जॉर्ब हुआ है पूरे चारकोल पे, और पूरा चारकोल कितने का था, 3 ग्राम का था। हमको कितना निकालना है, हमको निकालना है कि पर ग्राम चारकोल पे कितना एब्जॉर्ब हुआ है, है ना। तो 3 ग्राम पे 54 मिलीग्राम एब्जॉर्ब हुआ है, तो 1 ग्राम पे 54/3 मिलीग्राम एब्जॉर्ब हुआ होगा। और 54/3 क्या होता है, 18, राइट। तो 18 मिलीग्राम जो है 1 ग्राम activated charcoal के ऊपर एब्जॉर्ब हुआ है। So the correct answer is first. Okay, so ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अभी हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, थर्मोडायनामिक्स इन सब की तरफ बढ़ रहे हैं और हाँ, एटॉमिक स्ट्रक्चर के भी और क्वेश्चंस करेंगे। तो आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको video का अपडेट मिलता रहे, पता चल जाए कि video आ चुकी है। और हम जल्द ही से जल्द क्लासेस भी स्टार्ट करने वाले हैं। सो से, so stay tuned. Till then, bye bye, thank you, take care.